गुड मॉर्निंग, कैसे हो आप सभी लोग। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर UP D.EL.ED के फर्स्ट सेमेस्टर के द्वितीय प्रश्न पत्र यानी कि जो आपका सेकंड पेपर होता है शिक्षण अधिगम का सिद्धांत, इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को SOLVE करने वाले हैं। ये आपका जो पेपर था ये 8 अगस्त को कंडक्ट किया गया है पीएनपी की तरफ से। तो उम्मीद करता हूँ आपने पेपर को अच्छी तरीके से SOLVE किया होगा। तो यहाँ पर पेपर का जो समय रहता है वो आपका 2 घंटे का रहता है, 50 नंबरों का ये पेपर रहता है। और इस सेकेंड पेपर में 15 आपके जो हैं वो ऑब्जेक्टिव यानी कि वस्तुनिष्ठ प्रश्न रहते हैं। तो इन 15 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को SOLVE करने वाले हैं आज की इस वीडियो में। और आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं आप नीचे comment बॉक्स में ज़रूर बताएं और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आगे और भी जो वीडियोस हैं, जो लेक्चर है वो आपको लगातार मिलते रहें। तो सबसे पहला इसमें क्वेश्चन है, शिक्षण पुनर्बलन की आवश्यकताओं का क्रम है। ये कथन दिया हुआ है और पूछा गया है कि ये कथन किस मनोवैज्ञानिक का है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन है आपके सामने, बी एफ स्किनर, रायवन, क्लॉर्क और रस्क। ठीक है, तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ये आपका हो जाएगा बी एफ स्किनर जी का ये जो कथन है कि जो शिक्षण है वो पुनर्बलन की आवश्यकताओं का क्रम है, ये बी एफ स्किनर जी का कथन है। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वो होगा 1 नंबर वाला। ठीक है, अगला सवाल आपके सामने स्क्रीन पर है, शिक्षण का प्रमुख कार्य विचारों, तथ्यों और सूचनाओं को शिक्षार्थियों तक पहुंचाना है। ये भी एक कथन दिया हुआ है और आपसे पूछा जा रहा है कि ये किसका कथन है, किस मनोवैज्ञानिक का कथन है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका हर्बर्ट। ठीक है, तो हर्बर्ट ये आपका करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला सवाल आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है। तीसरा सवाल यहाँ पर पूछा गया आपसे, शिक्षण अधिगम सिद्धांत किसके लिए मनोवैज्ञानिक आधार प्रस्तुत करते हैं, यानी कि जो शिक्षण अधिगम के सिद्धांत हैं वो किसके लिए मनोवैज्ञानिक आधार प्रस्तुत करते हैं। यहाँ पर आपके सामने चार ऑप्शन है, शिक्षण के नियोजन, उसके बाद यहाँ पर आपके सामने अगला ऑप्शन है शिक्षण की व्यवस्था, शिक्षण का मूल्यांकन या उपर्युक्त सभी। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा, जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका 4 नंबर का, उपर्युक्त सभी के लिए जो है वो यहाँ पर मनोवैज्ञानिक आधार जो है वो प्रस्तुत करते हैं। तो इसके बाद जो आपका अगला सवाल है वो आपके सामने स्क्रीन पर है, 4 नंबर का सवाल है, शिक्षण में उदाहरण के आधार पर छात्र आसानी से समझ जाते हैं। जैसे कोई भी टॉपिक आप पढ़ाते होते हैं, अगर आप उसका पहले उदाहरण प्रस्तुत करते हैं स्टूडेंट्स के सामने तो उस टॉपिक को स्टूडेंट्स बहुत अच्छी तरीके से समझते हैं। ठीक है, तो किन चीज़ों को समझते हैं इस तरह से, यानी कि उदाहरण के द्वारा स्टूडेंट्स किन चीज़ों को समझते हैं अच्छी तरीके से, ये चीज़ यहाँ पर पूछी जा रही है। संकल्पनाओं को समझते हैं, कठिन तथ्यों को समझते हैं, अमूर्त भावों को समझते हैं या उपर्युक्त सभी को समझते हैं। दोस्तों इसका आंसर भी आपका राइट आंसर जो होगा वो होगा उपर्युक्त सभी। ठीक है, यानी कि सभी चीज़ों को छात्र जो है वो उदाहरण के माध्यम से आसानी से समझ जाते हैं। इसके बाद आपका अगला सवाल है, प्रश्नोत्तर शिक्षण विधि किसके समय से चली आने वाली एक प्राचीन पद्धति है? यहाँ पर कुछ मनोवैज्ञानिकों के जो नाम है वो यहाँ पर दिए हुए हैं, सुकरात, जॉन डेवी, रूसो या इसमें, ठीक है। आपके सामने चार ऑप्शन है और चार में से कोई एक का आंसर सही है तो वो आपको यहाँ पर बताना था। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा सुकरात के समय से प्रश्नोत्तर शिक्षण विधि जो है वो चली आ रही है और इसका यूज किया जा रहा है। इसके बाद अगला छः नंबर का सवाल आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न कौशल के घटक हैं, जो प्रश्न कौशल होता है उसके कौन-कौन से घटक हैं, ये चीज़ यहाँ पर पूछी जा रही है। प्रश्नों की संरचना, प्रस्तुतिकरण, वितरण या उपयुक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर होगा, जो करेक्ट आंसर होगा वो है आपका उपर्युक्त सभी, ये आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है आपके सामने, अनुभव के द्वारा व्यवहार में होने वाले परिवर्तन को सीखना कहते हैं। अनुभव के द्वारा व्यवहार में जो परिवर्तन होता है, ठीक है, उसे क्या बोलते हैं? सीखना कहते हैं। तो ये एक डेफिनेशन यानी कि परिभाषा यहाँ पर लिखी हुई है और ये जो परिभाषा है वो किस मनोवैज्ञानिक की है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, कोहलर, गेट्स, पावलोव या ब्रूनर, ठीक है। तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका गेट्स, ठीक है, ये आपका करेक्ट आंसर है गेट्स। इसके बाद अगला सवाल आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है आठ नंबर का, इसे आप देख सकते होंगे। और इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि कक्षा में संप्रेषण का प्रारूप कैसा होता है। कक्षा में जब आप स्टूडेंट्स के साथ संप्रेषण करते हैं, बातचीत करते हैं, पढ़ाते हैं, तो वो किस तरह से पढ़ाते हैं, ठीक है, शाब्दिक होता है या अशाब्दिक होता है। इसके बाद तीसरा ऑप्शन शाब्दिक और शाब्दिक संप्रेषण दोनों होता है या फिर लिखित संप्रेषण होता है। तो जब भी आप कक्षा में स्टूडेंट्स के साथ इंटरेक्ट इंटरेक्शन करते हैं यानी कि बातचीत करते हैं या पढ़ाते हैं तो वो शाब्दिक भी हो सकता है और अशाब्दिक भी, ठीक है, दोनों तरह से आप उसे पढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा तीसरा वाला, शाब्दिक और अशाब्दिक दोनों, ठीक है। इसके बाद आपका अगला सवाल आपके सामने स्क्रीन पर है नौ नंबर का, ज्ञात से अज्ञात की ओर सूत्र की ओर जो है वो सबसे पहले किसने ध्यान आकर्षित किया था, ये आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हर्बर्ट, ठीक है, हर्बर्ट महोदय जी की तरफ से ज्ञात से अज्ञात की ओर सूत्र को दिया गया था। इसके बाद अगला सवाल है आपके सामने प्रश्न नंबर दस, विद्यालय पर्यटन सर्वप्रथम किस किस शिक्षा शास्त्री की देन है। यहाँ पर कुछ जो क्वेश्चंस हैं वो काफ़ी ज़्यादा मॉडरेट हैं। यहाँ पर अगर आपने बहुत ही डीपली अच्छे से पढ़ाई की होगी तभी आप इन क्वेश्चंस के जो आंसर हैं वो कर पाएंगे। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि विद्यालय पर्यटन सर्वप्रथम किस शिक्षा शास्त्री की देन है, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा प्रोफेसर राय, ठीक है। इसके बाद अगला ऑप्शन आपके सामने यानी कि अगला सवाल आपके सामने प्रश्न संख्या ग्यारह, शिक्षण प्रक्रिया को कौशल के रूप में किस संस्था ने सर्वप्रथम अध्ययन किया, यानी कि जो शिक्षण प्रक्रिया है उसको कौशल के रूप में किस संस्था ने सबसे पहले अध्ययन किया था, तो इसका जो सबसे पहले अध्ययन किया था वो था आपका स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी, ठीक है, स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय, ठीक है। अगला सवाल आपके सामने है, जब छात्र टॉक यानी कि बातचीत और चौक से नहीं समझते हैं तो शिक्षण, शिक्षक जो है वो किन चीज़ों का प्रयोग करता है। जब छात्र ठीक से नहीं समझ पाते हैं, जैसे कि चौक के द्वारा हम समझाते हैं या बातचीत के द्वारा हम समझाते हैं, लिखकर समझाते हैं, तो अगर इन चीज़ों से जो छात्र है वो अच्छे से नहीं समझ पा रहा है तो फिर हमें किन चीज़ों का यूज़ करना चाहिए अपनी शिक्षण प्रक्रिया में यानी कि पढ़ाने में। तो वो जो आपकी रहती हैं वो होती हैं आपकी सहायक सामग्री, ठीक है। जो सहायक सामग्रियाँ होती हैं उनको फिर यूज़ किया जाता है। तो आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा सहायक सामग्री। इसके बाद अगला सवाल आपके सामने तेरह नंबर का, छात्रों में क्रियाशीलता का जो आंदोलन है वो सर्वप्रथम किसने किया था? ठीक है, ये भी यहाँ पर एक मॉडरेट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा फ्रॉबेल, ठीक है। तो इसे आप एक देख लीजिएगा। इसके बाद अगला सवाल आपके सामने चौदह नंबर का, इसमें आपसे पूछा जा रहा है शिक्षण अधिगम सामग्री का कक्षा में प्रयोग करना चाहिए, किस तरह से करना चाहिए। जो शिक्षण अधिगम सामग्रियाँ होती हैं उनका कक्षा में हमें यूज़ करना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए, कम से कम करना चाहिए, आवश्यकता अनुसार करना चाहिए या फिर कभी-कभी करना चाहिए। तो जो शिक्षण अधिगम सामग्रियाँ होती हैं उनका हमें आवश्यकता अनुसार ही प्रयोग करना चाहिए, जहाँ पर आवश्यकता पड़ती है, जहाँ पर ज़रूरत पड़ती है वहाँ पर उनका यूज़ आपको करना चाहिए। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा तीन नंबर वाला, आवश्यकता अनुसार। उसके बाद यहाँ पर जो अंतिम क्वेश्चन है पंद्रह नंबर का, टोटल पंद्रह में से आपके कितने सवाल सही हुए आप एक बार ज़रूर बताइएगा, ठीक है। रुचि एक ऐसी प्रेरक शक्ति है जो हमें किसी व्यक्ति, वस्तु अथवा क्रिया के प्रति ध्यान देने हेतु प्रेरित करती है, ठीक है। ये कथन दिया हुआ है और आपसे पूछा जा रहा है कि ये किस मनोवैज्ञानिक का कथन है जो कि रुचि से रिलेटेड है, और ये जो सवाल है आपका वो बाल विकास वाले सब्जेक्ट से यहाँ पर उठाकर डाल दिया गया है। तो कई बार ऐसा होता है कि दूसरे सब्जेक्ट के सवाल भी आपको दूसरे सब्जेक्ट में मिल जाते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। तो ये बाल विकास का सवाल है फर्स्ट पेपर का। तो ये जो आपका कथन है वो किसका ये पूछा जा रहा है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा क्रो एंड क्रो महोदय जी का ये जो कथन है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आप सारे सवालों के आंसर अच्छे से समझ गए होंगे और आपके कितने सवाल सही हुए नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए और इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल।